नमस्कार, खेत खलिहान कार्यक्रम में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, हमारे बिहार राज्य में कृषि योग्य जो कुल उपलब्ध जमीन है उसमें सबसे अधिक क्षेत्र में धान की खेती की जाती है और धान हमारे बिहार वासियों का प्रमुख भोजन भी है। लेकिन जहां तक उत्पादन का प्रश्न है, धान की खेती करने वाले जो दूसरे राज्य हैं उनकी तुलना में हमारे यहाँ प्रति एकड़ धान का उत्पादन बहुत कम होता है। अब धान का उत्पादन कम होने के क्या कारण है, ये महत्वपूर्ण एक बिंदु है जिसके ऊपर हमको आपको ध्यान देने की जरूरत है। आप वैज्ञानिक विधि से धान की खेती कैसे करेंगे, इस विषय पर जानकारी दिलाने के लिए आज हमने आमंत्रित किया है डॉक्टर राजेश कुमार जी को, जो एक वरीय वैज्ञानिक हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय विश्वविद्यालय पूसा समस्तीपुर से जुड़े हुए हैं। धान पर ही इनका योगदान रहा है, धान के अच्छे वैज्ञानिक माने जाते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। अब धान की खेती हमारे किसान भाई हर तरह की ज़मीन में करते हैं, क्योंकि उनके पास हर तरह की ज़मीन है, ऊंची ज़मीन है, मध्यम ज़मीन है और नीची ज़मीन है, और जल जमाव वाला क्षेत्र जो है चौड़ क्षेत्र वह भी है। और धान एक ऐसी फसल है इसकी खेती किसान हमारे हर तरह की ज़मीन में करते हैं। खेत का चुनाव बड़ा महत्वपूर्ण स्थान रखता है। किस तरह की के खेत में किसान हमारे धान की खेती करें जो उनको ज़्यादा पैदावार मिले, इसके बारे में हम आपसे कुछ जानकारी चाहेंगे।
देखिए, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपने पूछा है और सही पूछा है कि हमारे जो बिहार में है अमूमन जो है चार किस्म की भूमि पाई जाती है धान के लिए जो उपयुक्त है। एक ऊपरी ज़मीन हो गई, एक मध्यम ज़मीन, एक निचली ज़मीन और एक गहरे पानी या जो गहरे जल जमा वाले जो क्षेत्र हैं उनके लिए। सबसे ज़रूरी है कि हम अगर ये कह रहे हैं कि हमारे पास चार किस्म की ज़मीन है तो इसको किस तरीके से परिभाषित करें ये ज़रूरी है। कौन-कौन से कारक हैं जो ये निर्धारित करते हैं कि भाई ये इस तरह की ज़मीन है, किस प्रकार की ज़मीन है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कि आपके पास जो प्रभेद अभी उपलब्ध हैं देश में या हमारे कृषि विश्वविद्यालय से या हमारे राज्य में, किस ज़मीन के लिए किस तरीके का प्रभेद का चयन करें। सबसे पहले बात करते हैं, इसमें आती है ऊपरी ज़मीन। तो ऊपरी ज़मीन के लिए हम बताएं, अमूमन हम ये मानते हैं कि ऊपरी ज़मीन वो ज़मीन होती है जहाँ पे कि जल जमाव नहीं होता है। अक्सर हमने देखा है कि जब आप खेत तैयारी के लिए जाते हैं, वहाँ पे पानी लगाते हैं, तो अक्सर अगले दिन वो पूरा का पूरा पानी खेत से आपके निकल जाता है, यानी कि आप पानी को रोक नहीं सकते हैं मेड़ बांधने के बावजूद भी। तो वो कहलाता है अमूमन ऊपरी ज़मीन। ऊपरी ज़मीन के लिए अमूमन वो प्रभेद का चयन आप कर सकते हैं जो कि सुखाड़ अवरोधी हो। और सबसे बड़ी बात कि आप जब चयन करें प्रभेद के इस ज़मीन के लिए तो ये ध्यान रखें कि कम अवधि की आप जो प्रभेद हैं हमारे उन्हीं का चयन करें, जिससे कि आपको लागत इस धान को उपजाने में कम आए। जैसे कुछ मुख्य जो प्रभेद हमारे यहाँ हैं वो है प्रभात, पुराने में रिचारिया धनलक्ष्मी हो गए, अभी जो है सहभागी है, और भी बहुत किस्म जो कम अवधि की आती हैं वो ज़रूरी है कि आप उसमें लगाएं। दूसरा जो प्रकार ज़मीन का आता है वो मध्यम प्रकार आता है, जहाँ पे कि लगभग 30 सेंटीमीटर तक आपको जल जमाव रहता है उस ज़मीन में, और ये सबसे उपयुक्त ज़मीन मान, मानी जाती है धान के फसल के लिए। तो जितने भी प्रभेद अभी बने हैं जो हम कहते हैं अच्छे वातावरण के लिए, जो अच्छे वातावरण में जिन्हें आप, आप धान के लिए जो ज़रूरी होती है वातावरण, वो सब इसी मध्यम ज़मीन में आती है। मध्यम ज़मीन में अमूमन उन प्रभेदों का चयन किया जाता है जो 125 से 30 दिन में पक के तैयार हो जाएं। इनमें लग वो प्रभेद जैसे आप हमारे यहाँ राजेंद्र श्वेता देख लें, या जो आपके बाज़ार में अभी हाइब्रिड किस्म आती है मुख्यतः, जिसमें आपको एराइज चौंसठ चवालीस किसान जानते हैं उनके नाम से, या एराइज इकसठ उनतीस है, पी एच बी इकहत्तर है, और भी जो डी के आर एच टू है, D R R H two है, ये सब हाइब्रिड वैरायटी मानी जाती हैं। ये सब किस्में आपको मध्यम ज़मीन या अमूमन कुछ निचली ज़मीन के लिए भी उपयुक्त हैं, और अवधि ये 125 से 30 दिन की अवधि की किस्में आप इस ज़मीन में ले सकते हैं। इसके बाद आती है निचली ज़मीन। तो निचली ज़मीन में अमूमन आप मान के चलिए 75 सेंटीमीटर तक अगर पानी लगा हुआ है, 40 से 75 सेंटीमीटर तक पानी खेतों में, तो आप कहते हैं कि भाई ये निचली ज़मीन है हमारी। जो भी प्रभेद इसमें आते हैं वो अमूमन लंबी अवधि के होते हैं। लंबी कहने का मतलब 140 से 145 दिन की जो भी अवधि के प्रभेद होंगे वो इसके लिए उपयुक्त होंगे। इसमें आपको सबसे बढ़िया किस्म जो हमारे यहाँ से अभी निकली हुई है राजेंद्र मंसूरी वन, ये एक बहुत अच्छी प्रभेद है जो इस ज़मीन के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। इसके अलावा स्वर्णा हमारे किसान भाई जानते हैं, जिसका दूसरा नाम एम टी यू सत्तर उनतीस है, वो भी बहुत उपयुक्त है इस ज़मीन के लिए। पहले कुछ दिन पहले तक हमारे सीड चेन में था, अभी भी बहुत जगह है वो नाटा मंसूरी जिसे हम कहते हैं B P T five two zero four, Nata Mansuri भी इस क्षेत्र इस ज़मीन के लिए ही उपयुक्त है और बहुत अच्छी उपज देती है। तो ये एक जो समावेश है या एक कहें संबंध है अवधि में और उपज में, वो तो पहले समय से बरकरार है, पुराने समय से बरकरार है, और जो हमारे वैज्ञानिक है ये भी इसको सपोर्ट करते हैं या मानते हैं कि अवधि ज़्यादा रहेगी तो उपज ज़्यादा रहेगा। अब सबसे जो निचली ज़मीन की बात करें जहाँ पे पानी जल जमाव होता है या गहरे पानी के क्षेत्र, वो लगभग 75 सेंटीमीटर से ऊपर अगर पानी लगा हो खेत में और 2 मीटर तक पानी भी चला जाए तो इन क्षेत्रों को हम कहते हैं कि भाई ये गहरे पानी के क्षेत्र हैं। दूसरी बात कि इसमें भी अब दो किस्म के क्षेत्र आ चुके हैं जहाँ पे कि हम कहते हैं फ्लैश फ्लड का इलाका, जहाँ पे पानी आए और 15 दिन के बाद तुरंत निकल जाए, और एक चौर क्षेत्र या ताल क्षेत्र जहाँ पे पानी आए वो रुका रह जाए। तो अगर आपको उन क्षेत्रों के बारे में चाहिए किसमें प्रभेद उनके, इन दोनों के लिए अलग-अलग क्षेत्रों के लिए अलग-अलग प्रभेद अब उपलब्ध हैं।
तो इसीलिए हमने कहा कि ये चयन बहुत निर्भर करता है। जैसे जिस इलाके में फ्लैश फ्लड है, पानी आए पंद्रह दिन में निकल जाए, वहाँ अब सब वन की एक किस्म की सीरीज आई है। जैसे स्वर्णा जो आप लगाते थे उसकी स्वर्णा सब वन है, नाटा मंसूरी लगाते थे नाटा मंसूरी सब वन है, I R चौंसठ सब वन है, और भी चिरांग सब वन है, जिसमें भी सब वन लगा हो, ये मान लें कि ये उसी तरीके की या उसी क्षेत्र के लिए है जहाँ पे कि फ्लैश फ्लड की समस्या है। गहरे पानी या गहरे क्षेत्रों के लिए जहाँ पे कि पानी रुका हो, रुक जाता हो एक महीने के लिए, वहाँ के लिए हमारे यूनिवर्सिटी से सुधा और वैदेही दो किस्में निकली हैं जो बहुत अच्छी हैं। इसके अलावा जो पुरानी किस्म है, जल लहरी है, जल निधि है या जलप्रिया है, वो सब पुरानी किस्में हैं। वो सब आप देखेंगे कि इनकी लंबाई दो मीटर तीन मीटर तक चली जाती थी। इसमें एक और किस्म है हमारे यहाँ जो बहुत अच्छी करती हैं, वो राजश्री है, वो भी अच्छी उपज आपको देगी। वो निचली ज़मीन के लिए भी और गहरे प्रभेद दोनों में अच्छा इसका उत्पादकता है, उत्पा, आपको दिखाई देगी।
धान की एक ऐसी खेती है जो किसान बिचड़ा लगाते हैं, फिर बिचड़ा को उखाड़ कर उसको मुख्य भूमि में उसकी रोपाई करते हैं। बिचड़ा गिराने के भी तरीके अलग अलग किसान अपनाते हैं। ज़्यादा पहले तो ज़्यादा सूखी विधि चलती थी, लेकिन आजकल जो किसान नम विधि पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। इसके अतिरिक्त मशीन से भी धान की रोपाई हो रही है, तो उसके लिए बिचड़ा गिराने का कुछ अलग तरीका है। और आजकल श्री विधि भी आ गई है, तो उसके लिए भी बिचड़ा गिराने का तरीका अलग है। हम आपसे यह जानना चाहते हैं कि बिचड़ा कैसे गिराया जाए, कैसे तैयार किया जाए।
देखिए, अमूमन किसान भाई को मालूम भी होगा, वो करते भी आ रहे हैं शुरू से। जो धान बोने की विधि है वो दो तरीके की विधि है। एक तो हम सीधी बुआई जिसे कहते हैं, जिसे हम अपने टर्म्स में वैज्ञानिक विधि में कहते हैं डायरेक्ट सीडेड राइस, सीधी बुआई करते हैं। दूसरी हम रोपनी करते हैं, यानी कि उसकी बिचड़ा को तैयार करते हैं नर्सरी में और फिर वहाँ से उखाड़ के उसको रोपा जाता है खदवा किए हुए खेतों में। तो दोनों विधि के जो तरीके हैं उगाने के वो अमूमन थोड़े से अलग-अलग हैं। जैसे डायरेक्ट सीडेड में उसके भी दो तरीके हैं, एक वेट डीएसआर कहते हैं, यानी कि सूखी डीएसआर या गीली वेट डीएसआर या ड्राई डीएसआर, जिसमें कि आप सीधी बुआई अगर कर रहे हैं बीजों को खेतों में तो सूखी तरीके से भी खेत तैयार करके और बुआई करके पाटा लगा दीजिए अगर नमी है खेत में आपके तो। और गीली में आप कदवा करें और जो, जो आपके ड्रम होते हैं, सी ड्रमर होते हैं, उसमें आप अंकुरित बीजों को डाल के और फिर पंक्तियों में गिरा दीजिए। तो ये तो सीधी बुआई वाले तरीके हुए। नर्सरी वाले में आपको नर्सरी तैयार करके और अमूमन जो है जितने खेतों में आपको लगाना है, जैसे एक हेक्टेयर में लगाना है तो उसके दहाई भाग यानी कि एक बटा दस भाग का क्षेत्र आपको चाहिए। तो एक हेक्टेयर के लिए जो दस हज़ार मीटर स्क्वायर है तो आपको सौ मीटर स्क्वायर लगभग, माफ़ करें, एक हज़ार मीटर स्क्वायर लगभग जो है आपको ज़मीन की आवश्यकता होगी नर्सरी तैयार करने के लिए। नर्सरी तैयार करने में सबसे ज़रूरी चीज़ जो आप ध्यान दें वो ये दें, जैसे अभी कुछ दिन पहले किसान हमारे पास आए, चूँकि हम बीज से संबंधित हैं तो वो आए, उन्होंने कहा कि भाई हमारा जो बिचड़ा है वो सर केवल आपने जो बीज दिया उसमें चालीस परसेंट ही जर्मिनेशन हुआ।
ये स्वाभाविक है कि हमने जब उसी लॉट से और भी किसानों को सीड बेचा है तो कैसे एक ही किसान ये समस्या लेके आता है कि हमारे पास चालीस पर चालीस परसेंट ही जर्मिनेशन हुआ सर। तो हम लोग उसकी खेत पे गए, हमने देखा कि समस्या है आखिर क्या। तो हमने देखा कि उस जहाँ पे उसने बीज डाला था वो पानी के अंदर छः दिन तक डूबा रह गया। अभी हाल ही में बारिश आई बहुत ज़्यादा और उसके बाद उसका सारा बिचड़ा वो निकला ही नहीं, वो अंकुरित हुआ बीज और सड़ गया। तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि जब भी आप नर्सरी की तैयारी करें तो भूमि का चयन बहुत अच्छी तरीके से करें और ये ज़रूर देखें कि करीब सवा से डेढ़ मीटर वो ज़मीन जो आप सतह बना रहे हैं अपने बिचड़ा उपजाने के लिए, वो ज़मीन से ऊंची हो। हमारे यहाँ जो हम खेत तैयार करते हैं अमूमन हम क्या करते हैं कि उस मिट्टी को, जो मिट्टी हम काट रहे हैं बगल से, 30 सेंटीमीटर की नाली चारों तरफ बनानी ज़रूरी होती है, तो उसको काट के ऊपर उसकी मिट्टी डाल देते हैं, जिससे कि करीब सवा से डेढ़ मीटर ऊपर की सतह हो जाए जहाँ पे हमें बिचड़ा डालना है। और नालियाँ चूँकि क्यारी आप चारों तरफ 30 सेंटीमीटर की बना रहे हैं तो पानी का जल जमाव का भी समस्या नहीं होगा, पानी निकल जाएगी वहाँ। तो जब आपने ये तैयार कर लिया तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उपचारित बीज ही खरीदें। अगर आप अपने बीजों का इस्तेमाल करते हैं तो उसे भी उपचारित ज़रूर कर लें। उपचारित करने के लिए अमूमन आप थीरम, सेरिसान या एग्रेसान जीएन आप इस्तेमाल कर सकते हैं और ढाई ग्राम प्रति किलो की दर से हल्की नमी दे के बीजों में और अच्छी तरह से मिला के उसे छाँव में सुखा लें और तब फिर बिचड़ों को पंक्तियों में, जैसे हमने बेड बताया उस बेड में आप लगा दीजिए। अमूमन जो बुआई के समय होते हैं, ये प्रभेद किस तरह के प्रभेद हैं उस पर निर्भर करता है। तो अगर मान लीजिए आपको लंबी अवधि के प्रभेद हैं तो इनका आप अंतिम सप्ताह, मई के अंतिम सप्ताह यानी कि 25 मई से आप बिचड़ा लगाने के लिए बीजों का गिराना शुरू कर दें अपने नर्सरी में। और जो लंबी अवधि के, जो कम अवधि के, माफ़ करें, जो कम अवधि के आपके प्रभेद हैं वो आप 10 जून के बाद भी लगा सकते हैं, 10 से 15 जून तक आप लगा सकते हैं। ये अवधि के ऊपर निर्भर करता है कि आप बीजों को कैसे गिराएं नर्सरी में। सबसे ज़रूरी चीज़ ये है, ये ध्यान देने की चीज़ है कि आप फर्टिलाइज़र, जो केमिकल फर्टिलाइज़र हैं, जो रासायनिक खाद है, इनका इस्तेमाल ज़्यादा ना करें बिचड़ों के अंदर। बिचड़ों में सबसे अच्छा है कि आप गोबर, कंपोस्ट या इस तरह के जो सड़ी हुई खाद है, जो आपके हमारे वर्मी कंपोस्ट सबसे अच्छी खाद है, वो आप उसमें डाल के और बिचड़ों को उगाने की कोशिश करें। और एक समस्या बिचड़ों में शुरू में आती है वो ये है कि जिंक की कमी। अधिकतर देखा हमने कि जिंक की वजह से वो झुलस जाती है। आप देखिए कि ऊपर के पत्ती में वो भूरे रंग का जो है वो जल गया, भूरा रंग का आ गया, जिसे जिंक की कमी की वजह से हम कहते हैं। मेन खेत में भी खैरा रोग की समस्या आती है और बिचड़ों में भी ये असर करता है। तो उसमें सबसे अच्छा तरीका है कि आप जिंक सल्फेट का 300 ग्राम जिंक सल्फेट ले रहे हैं तो 250 ग्राम जो है आप बुझा हुआ चूना मिला के एक लीटर पानी में और उस पर छिड़काव कर दें बिचड़ों के ऊपर, तो ये समस्या आपकी निकल जाएगी। और 25 से अमूमन 22 से 25 दिन का बिचड़ा जब आपका तैयार हो जाए तो आप इसे उखाड़ के रोपनी कर सकते हैं कदवा किए हुए अपने खेतों में।
बिचड़ा जब तैयार हो जाता है तो मुख्य भूमि में उसकी रोपाई की समस्या आती है। एक तो हमारे किसान मुख्य भूमि पर जो रोपाई करते हैं तो उर्वरक का प्रयोग बहुत कम करते हैं। ये सबसे बड़ी गड़बड़ी है कि हमारे किसानों में। और बहुत से ऐसे कि भी किसान हैं जो प्रगतिशील किसान हैं, धान रोपने के पहले ढैंचा लगाए रहते हैं और ढैंचा की पलटाई करते हैं। बहुत से किसान हैं ढैंचा के साथ साथ फॉस्फेट का भी प्रयोग करते हैं। तो ये कहाँ तक उनका प्रयास जो है वो सही है। और हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि जब मुख्य भूमि में रोपाई होगी तो उसमें उर्वरक का प्रबंधन कैसे करेंगे और रोपाई की विधि क्या होगी, उसके बारे में कुछ बतलावें।
देखिए, मैं सबसे ज़रूरी ये है कि जो आप उर्वरक, जैसे हमने पहले ही बताया कि एक समस्या ज़मीन जो हमारी ज़मीन की गुणवत्ता है, ज़मीन जो ख़राब हो रहे हैं, उसकी वजह यह है कि हम बेहिसाब रासायनिक खादों का उपयोग कर रहे हैं। तो इसलिए आपने बहुत सही पूछा अभी कि हमें कितनी निर्भरता रासायनिक खाद पे हमारी होनी चाहिए, जो दिनों दिन बढ़ती जा रही है। तो आवश्यक ये है कि हम इस पे अपनी निर्भरता कम करें और जो हमारे प्राकृतिक खाद हैं या जो हम कहें कि जो हमारे हरी खाद है या गोबर के कंपोस्ट है, वर्मी कंपोस्ट है, इन पे ज़्यादा निर्भरता अपनी बनाएं, जिससे कि हमारी शक्ति जो है ज़मीन की और उर्वरकता वो बनी रहे। तो सबसे पहले अगर आप मुख्य फसल तैयार कर रहे हैं, जैसे हमने कहा कि दो विधि है लगाने की, एक जो है सूखी विधि है जो डीएसआर डायरेक्ट सीडेड राइस है, जिसमें सूखी और गीली दोनों तरीके हैं, और दूसरी ये है कि आप कदवा करते हैं रोटावेटर से और उसके बाद जब कदवा आपका खेत हो जाता है, पानी उसमें लग जाता है, तो फिर लगाते हैं बिचड़ा उखाड़ के। तो ये ज़रूरी है कि जो खाद आप अमूमन जो अनुशंसित जो है, जो रिकमेंडेड हम कहते हैं, जो डोज है फर्टिलाइज़र की अनुशंसित है, वो है 120 60 40, यानी कि 120 आपको नाइट्रोजन देना है, 60 फास्फोरस देना है और 40 जो इनकी रेशियो है वो है 120 60 40 40 नाइट्रोजन फास्फोरस और पोटास की। अमूमन अब बाज़ार में नाइट्रोजन जो उपलब्ध होता है वो है नीम कोटेड यूरिया, जो उपलब्ध है, बहुत आसानी से मिल जाता है। तो ये फ़ायदा है नीम कोटेड यूरिया में कि जो आप नाइट्रोजन वाली जो डालते हैं खाद, वो बहुत जल्दी ही लीच कर जाता है। पौधों की उपलब्धता मात्र तीन से दो से तीन दिनों तक ही रहती है, उसके बाद ये खाद लीच कर जाता है। तो अगर कोटिंग की हुई है नीम की खाद के ऊपर तो ये लीच होने में थोड़ा ज़्यादा समय लेता है, पौधों की उपलब्धता जो है वो बढ़ जाती है, समय समय उपलब्धता की बढ़ जाती है पौधों के लिए। तो इसमें आप वही खाद डालें नीम कोटेड यूरिया, ये हम कहेंगे किसानों से अनुरोध करेंगे। तो जैसे हमने कहा कि आप तीन डोजेज में बांट लीजिए अपने पूरे यूरिया के खाद को, जैसे 120 हमने कहा अगर है तो 40 40 40 की मात्रा और सबसे पहले जो पहला डोज है वो आप जब खेत तैयार करते हैं, कदवा करते हैं, इस समय डाल दीजिए। फास्फोरस की पूरी मात्रा इसी समय पड़ती है और पोटास की भी अब आप दो स्प्लिट डोजेज में डाल सकते हैं, यानी कि आधी आधी मात्रा डाल सकते हैं। तो सबसे पहले बताया नाइट्रोजन की आप कब कब डालें, तो सबसे पहले जैसे हमने बताया कि पहला डोज जो 40 का है वो आप खेत तैयार करते समय डाल दें। दूसरा, कल्ले जब निकलने लगे, अमूमन जो है ये 45 दिनों के बाद कल्ले निकलने शुरू हो जाते हैं हमारे धान में जो रोपाई होती है उसमें, तो उस समय में आप उस खाद को डालें, जो दूसरी मात्रा है 40 किलो की। और तीसरी जब गब्भा में जिसे हम कहते हैं या पैनिकल इनिशिएशन हमारे शब्दों में कहा जाता है, तो जब आपका धान गब्भा में आया तो उस समय डालें। फास्फोरस आपको सारा शुरू में ही डालना है, जैसे हमने कहा। पोटास हमने दो मात्रा इसीलिए बताई क्योंकि उसमें आप पहली मात्रा जिस समय खेत तैयार कर रहे हैं उस समय डालें और दूसरा फिर उसी समय जिस समय कल्ले निकलते हैं उस समय डालिए, उससे दानों में चमक आती है और वजन बढ़ता है दानों का। हरी खाद जैसे हमने कहा या वर्मी कंपोस्ट या सड़ी हुई गोबर, वो अमूमन अनुशंसित है कि आप करीब 10 टन जो है वो खाद आपकी प्रति हेक्टेयर पड़ती है। और वो ये ज़रूरी है कि आप सड़ी हुई खाद या गोबर या वर्मी कंपोस्ट ये आप एक बार खेतों में हर एक दो साल के बाद आप मिलाएं खेतों में। एक काम और आप कर सकते हैं कि जैसे आपने जो भी फसल काट दिया वो ऊपर से काटें और जो नीचे जिसे हम कहते हैं स्टबल्स जो रहते हैं, जो उसके डंठल रहती है, खर खरपतवार रहती है, उसको उसी में मिला दें, उस, उसको जलाएं नहीं, वो भी सड़ के खाद का काम करती हैं। और ढैंचे का उपयोग जो है वो ज़रूर करें। गेहूं के कटाई के तुरंत बाद जब पहला शावर आए खेत में, पहली बारिश आए तो आप ढैंचा लगा दें। और अमूमन जब आप खेत जब कदवा करने लगें तो ढैंचे को पलट के और सड़ने के लिए छोड़ दें अपनी खेतों में, वो हरी खाद का काम करता है। अपनी पूरी फसल चक्र में आप जो फसल चक्र बनाते हैं, साल भर जो फसल लेते हैं, उसमें उस खेत में दलहनी एक फसल ज़रूर डालें जिसमें कि राइजोबियम से ट्रीटेड आप दलहन के बीज को लगाएं। उससे वो प्राकृतिक तरीके से जो एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन होते हैं, जो वातावरण में हमारे नाइट्रोजन होते हैं, उसको फिक्स कर देते हैं सॉइल में। और वो करने से क्या होता है कि हमारे नाइट्रोजन की मात्रा जब अगली फसल लगाएंगे उसमें कम आवश्यकता होती है, तो हमारी निर्भरता उसके ऊपर कम हो जाती है। ये केमिकल फर्टिलाइज़र के ऊपर अगर आप ये काम करते हैं, हरी खाद डालते हैं, वर्मी कंपोस्ट डालते हैं, कंपोस्ट डालते हैं, या आप अपने फसल चक्र में एक दलहन फसल को शामिल करते हैं।
अब प्रश्न उठता है कि जब रोपाई कर लेते हैं तो आजकल खर पतवार की समस्या बहुत महत्वपूर्ण समस्या है। बिल्कुल संक्षेप में आपसे हम जानना चाहेंगे, जो रोपाई के बाद खरपतवार का प्रबंधन कैसे करें रासायनिक तरीके से।
हाँ देखिए किसान भाई, ये तो सही बात है कि खरपतवार एक कॉम्पिटिटिव कंपटीटर है हमारे धान का, खरपतवार हमें वहाँ से निकालना ज़रूरी है अपने खेतों से। तो दोनों के लिए अलग अलग तरीके हैं, जैसे एक सीधी बुआई के लिए है और एक आपने जो कदवा करके लगाया उसमें सीधी बुआई वाले में खरपतवार की समस्या थोड़ी ज़्यादा होती है। तो उसमें जो सबसे पहला काम आप ये करें कि आप पेंडेमेथिलीन खेत तैयार करने से पहले, प्री इमरजेंस हम कहते हैं, तो पेंडेमेथिलीन आप दवा एक आती है वो शुरू में खेत तैयार करते समय डाल दें तो उससे खरपतवार जो होंगे उस समय मर जाएंगे। और डीएसआर में सबसे अच्छी दवा भी आई है धान के लिए, वो है नॉमिनी गोल्ड। नॉमिनी गोल्ड अमूमन जो है 200 एमएल आप 400 लीटर पानी में घोल करके एक एकड़ के लिए वो सबसे सफिशिएंट होगा, तो उस ये आप छिड़काव कर सकते हैं। तो ये सिस्टमिक हर्बिसाइड है, यानी कि धान को छोड़ के बाकी सब खरपतवार पे असर करता है। और 10-10 दिन के अंतराल पे, यानी कि पहले आप 10 दिन पे लगाएं और फिर 20 दिन के बाद, रोपनी के 20 दिन के बाद आप जो है, बुआई के 20 दिन के बाद आप जो है उसमें डायरेक्ट सीडेड में डाल सकते हैं। जो कदवा वाले जो आप रोपाई में अगर धान कर रहे हैं रो, रोपनी तरीके से, तो उसमें ब्यूटाक्लोर सबसे अच्छी दवा है। पहले भी आप लोगों को पता होगा मैचटी तीन करके वो मार्केट में आती है वो दवा, तो वो तीन लीटर आप करीब एक हज़ार लीटर पानी में घोल के वो उपयुक्त होगा छिड़काव करने के लिए। और पानी लगा हुआ रहना चाहिए आपके खेत में, एक किरासन तेल या मिट्टी तेल की तरह से एक परत बन जाती है ऊपर, तो रोपनी के तुरंत बाद आप उसको डाल दीजिए। पानी अगर आपके खेत में लगा हुआ है तो वो खरपतवार को दबा देगा, निकलने नहीं देता है।
कीट प्रबंधन और बीमारी की समस्या धान में ये भी एक महत्वपूर्ण समस्या है, तो बिल्कुल संक्षेप में जानना चाहेंगे कीट प्रबंधन के लिए क्या करें किसान हमारे, खास करके धान की जब बालियाँ लगने लगती है उस समय परेशान हो जाते हैं बहुत, और कुछ बीमारी लगती है, झुलसा वगैरह है, धरगलन है, बहुत तरह की बीमारी लगती है, तो थोड़ा संक्षेप में जानकारी चाहेंगे आप।
देखिए किसान भाई, दोनों ही आयाम अलग अलग है। एक तो कीट का आपका प्रबंधन है और एक रोग का प्रबंधन है। तो कीट वाले में मुख्यतः धान में हम देखते हैं कि जो स्टेम बोरर है या हम कहते हैं तना छेदक है, वो बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, वो सबसे ज़्यादा परेशानी उसी से है। और दूसरा जैसे फॉल्स स्मट या हम कहते हैं लक्ष्मणिया रोग गांव में जिसे कहते हैं, वो दानों को बर्बाद कर देता है। एक भूरा चित्ती रोग भी आता है, वो भी बहुत रोग के मामले में बहुत ज़्यादा परेशान करता है, जिससे कि आपका फसल का जो है वो दानों की रंग या दानों की जो कहें हम वैल्यू को गिरा देता है। तो कीट प्रबंधन में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे हमने बताया स्टेम बोरर हो या एक राइस हिस्पा हो, गंधी बग हो, तो इन सब कीड़ों को, ये चूसक कीड़े हैं कुछ, और कुछ जो है काट के पत्तियों को नुकसान पहुंचाते हैं। स्टेम बोरर उस समय में लगेगा जिस समय आपके कल्ले निकलने वाले हों, तो वो पूरा का पूरा कल्ला सूख जाएगा, जब शीश खींचिएगा तो सीधे निकल के बाहर चला आता है। तो स्टेम बोरर का प्रबंधन शुरू से करना होता है। अमूमन वो जो अपने अंडे, जो उनके अंडे अंडा समूह या अंडा मांस देते हैं, वो ऊपर टिप पे देते हैं। तो बिचड़ा जब आप लगाएं तो पुराने ज़माने में देखते होंगे बिचड़ा उखाड़ के और बांध के उसके पुंज को और हम ऊपर वाला वो पत्तियों को काट देते थे। तो होता क्या था कि उसमें जो ऊपर अंड के मांस, अंडों के मांस हैं, अंडों के जो पुंज हैं वो कट के अलग हो जाते थे। तो वो विधि आप लगा सकते हैं, जिसमें आप रोपनी करें उस समय थोड़ा सा ऊपर से काट दें पत्तों को। दूसरा जो सबसे आजकल सटीक दवा आई है और बहुत असरदार भी है, वो है आप ये मोनोक्रोटोफॉस डाल सकते हैं, या हमारे यहाँ एक दवा आई है जो चूसक कीड़ों के लिए बहुत बढ़िया काम करती है, जैसे राइस हिस्पा गंधी बग है, आप कार्बोरिल फाइव परसेंट इसी डाल सकते हैं। वो भी हालांकि अब वो जो है कीट वाले लोग मना करते हैं क्योंकि उस पर मधुमक्खियों पर एक बुरा प्रभाव डालता है, लेकिन फिर भी आपको अगर उसे रोकथाम करना है तो थोड़ा उपाय तो करना ही पड़ेगा। या और भी तरीके हैं इसके कंट्रोल करने, आप मित्र कीटों की संख्या बढ़ा सकते हैं। तो इसलिए प्रबंधन एक पूरा मिला जुला असर है जैसे कि हाँ, तो बीमारी के बारे में जैसे हमने कहा कि जैसे आप दो तरीकों को बांट सकते हैं वर्ग में बीमारियों को, जैसे ये भूरा चित्ता रोग या ब्राउन स्पॉट जो कहते हैं फंगल डिजीज़ है, ये फंगस फफूंद से होती है।
बीमारी के बारे में भी कुछ संक्षेप में।
और दूसरे एक कैटेगरी है जहाँ पे कि बैक्टीरिया से होता है, जो विषाणु है उनके वजह से होता है, जैसे बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट हुआ। तो इसके मैनेजमेंट के बारे में आपको थोड़ा सा केमिकल के तरफ जाना पड़ेगा मैनेजमेंट के लिए। जैसे ब्राउन स्पॉट के लिए अधिकतर मामलों में हम करते क्या हैं कि आप एक साफ दवा आती है जिसमें आपको मैनकोजेब और कार्बेंडाजिम दोनों का मिला जुला वो कॉम्बिनेशन है, तो आप साफ डाल सकते हैं, एक ग्राम प्रति लीटर के दवा में घोल के उसे छिड़क दें तो जो भी फफूंदी वाली बीमारियां हैं वो कंट्रोल हो जाएंगी। और इनके लिए आप जो है जो बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट है या सीथ ब्लाइट है, तो सीथ ब्लाइट के लिए एक सबसे अच्छी दवा है सीथ मार आती है, वैलिडामाइसिन जो है उसका कंपोजिशन का नाम है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट के लिए आप स्ट्रेप्टोसाइक्लिन या एग्रेमाइसिन इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे कंट्रोल हो जाएगी आपकी बीमारी।
धान एक महत्वपूर्ण फसल है और जिस तरह की जानकारी आपने हमारे किसान भाइयों को दी है, तो मैं समझता हूँ कि अगर उस पर किसान भाई ध्यान देते हैं और वैज्ञानिक विधि से अपन अपनी धान की खेती करते हैं और ख़ास करके जो आधुनिक विधि है और बहुत सारी नई नई चीज़ें भी आई हैं, संकर धान भी आ गया, बहुत तरह की बात है अब, और प्रति एकड़ धान का उत्पादन का भी बढ़ा भी है और अवधि भी कम हो गई है बहुत अब, जो एक सौ साठ पैंसठ दिन वाली बात थी अब नहीं थी। तो इस तरह से महत्वपूर्ण जानकारी आपने दी किसान भाइयों को, निश्चित रूप से हमारे किसान भाई इससे लाभान्वित होंगे। आपने दूरदर्शन को सहयोग किया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। किसान भाइयों, वैज्ञानिक विधि से आप धान की खेती कैसे करेंगे, इस विषय पर एक अनुभवी कृषि वैज्ञानिक से हमने आपको जानकारी दिलाने का प्रयास किया है और हम आशा करते हैं कि इनके द्वारा जो दी गई जानकारी है निश्चित रूप से धान की खेती में आपको सहायक सिद्ध होगी। तो हम आपसे अब विदा चाहेंगे, चूँकि हमारे कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है। मिलते हैं इसी तरह के कोई रोचक और महत्वपूर्ण कार्यक्रम को लेकर अपने अगले कार्यक्रम में। तब तक चाहेंगे आपसे अनुमति। नमस्कार।